है आप सभी का news18 madhya pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम और हमारा चुनाव एक्सप्रेस का सफर आज कहां पहुंच गया है? आज पहुंच गया है राजधानी भोपाल। भोपाल का क्या है हाल ये बताएगी भोपाल की जनता। लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें कि भोपाल में चुनावी मैदान में कौन है। भोपाल में चुनावी मैदान में उतारा है बीजेपी ने आलोक शर्मा को। उनके सामने कांग्रेस ने जातिगत समीकरणों के मद्देनजर अरुण श्रीवास्तव पर अपनी भरोसा दिखाया है। चुनावी मैदान में टक्कर बीजेपी वर्सेस कांग्रेस की है। 35 साल से जो बीजेपी का गढ़ है, आखिरकार कैसे वहां पर कांग्रेस कड़ी चुनौती दे रही है, ये जानेंगे हम। और साथ ही हम जानेंगे भोपाल की आवाम से जो लेकर आई है बही खाता, बताएगी सही सही कि जो वादे किए गए थे उनका क्या हुआ, वादे पूरे हुए या हवा हवाई हुए। तो स्वागत कीजिए जोरदार तालियों के साथ भोपाल की जनता का। और हमारे साथ कौन कौन मेहमान जुड़े हुए हैं पोडियम पर, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। वरिष्ठ पत्रकार दिनेश निगम त्यागी जी हैं, जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए। हमारे साथ यश भारतीय जी हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के, जोरदार तालियां हो जाए। हमारे साथ डॉक्टर हितेश वाजपेयी जी भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं, जोरदार तालियां हो जाए। और साथ ही हमारे साथ कुणाल चौधरी जी हैं।
Congress पार्टी जिंदाबाद, Congress पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद।
सब ग्लूकॉन डी पीकर आए आज, सब ग्लूकॉन डी पीकर आए, इसका मतलब आज ठीक है। तो आपकी अगर इजाजत हो तो मैं चर्चा की शुरुआत कर लूं जी। Thank you so much. Doctor साहब, प्रधानमंत्री का रोड शो हुआ, सभी ने देखा, बीजेपी कार्यकर्ता गदगद हुए, तस्वीरें खूब सोशल मीडिया पर फैली। 35 साल से जो बीजेपी का गढ़ है, क्या ये सीट भी बीजेपी मोदी मैजिक के भरोसे है?
देखिए, आप चाहे कितना भी पूछें, लेकिन ये पूरा चुनाव ही मोदी जी को तीसरे मैंडेट का है। चाहे हम देश की कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंसी लें, क्यों है? क्योंकि मोदी जी की गारंटी आज हर आम आदमी के दिमाग पर छाई हुई है। कौन सी गारंटी? कि हम दुनिया की तीन इकोनॉमीज में से एक इकोनॉमीज मोदी जी तीसरे टर्म में बनाने वाले हैं। फिर जहां एक और कांग्रेस पर्सनल लॉ की बात करती है, मुस्लिम पर्सनल लॉ को ताकतवर बनाएंगे या जो भी है, वहीं पर हमने डंके की चोट पे कहा है एक देश एक कानून, हम यूसीसी की वकालत करते हैं। तो ये देश के युवा और देश के लोग थक गए हैं ये डिविजिव पॉलिटिक्स के लिए। तो वो मोदी जी को तीसरा टर्म देख के, जैसे 370 खटाखट खटाखट गायब हो गई, जैसे आपने देखा राम मंदिर की सभी बाधाएं खटाखट खटाखट गायब हो गई और मंदिर बन के तैयार हो गया। और मजे की बात यह है कि उस मंदिर में वो लोग पहुंच ही नहीं पाए, खुद ही दूर हो गए कि साहब हम नहीं आएंगे, बोले हम बहिष्कार करते हैं। तो राम का बहिष्कार कौन करता है? राम का बहिष्कार तो लंका के लोग ही करते हैं ना, जिनको भारत के लोग पसंद नहीं करते। तो ये सारा मैंडेट धीरे धीरे आप देखेंगे और बाकी काम राहुल जी ने कर दिया। अब आप सोचिए, जहां मोदी जी एक और बोल रहे हैं मैं सबको ताकतवर बनाऊंगा, युवा को, महिलाओं को, ज्ञान जो आपने सुना होगा स्कीम लेके आई, वहीं दूसरी ओर राहुल जी ने आके क्या बोल दिया उनने बोल दिया कि मैं आपकी, आपकी, आपकी सबकी आधी संपत्ति ले लूंगा और राम की संपत्ति लेके रहीम को दे दूंगा। ये एक नया नारा आ गया। तो कौन राम अपनी संपत्ति देगा कि आप रहीम को दे दो? तो मुझे लगता है कि ये तो हमारा आधे से ज्यादा काम तो राहुल भैया करे दे रहे हैं।
कुणाल चौधरी जी बता दीजिए, वो तो कह रहे हैं कि आधे से ज्यादा काम तो राहुल भैया कर रहे हैं।
बिल्कुल, राहुल गांधी जी बहुत काम कर रहे हैं इस देश के मूल मुद्दों पे, पांच न्याय पच्चीस गारंटियों के साथ जो कर रहा है, और जो भाजपा फर्जी आंकड़ों के साथ, फर्जी बातों के साथ, फर्जी जो कहती थी, विश्व की सबसे फर्जी पार्टी के रूप में इन्होंने कहा था कि हमने तीन सौ सत्तर वोट बढ़ाएंगे। आज वोट प्रतिशत देखो, महिलाओं ने क्या स्थिति करी है इनकी और क्या स्थिति का मूल मुद्दों पे कि दो करोड़ रोजगार का क्या हुआ। अभी मोदी जी की गारंटी पे ही चुनाव हो रहा है। सत्ताईस सौ रुपए कुंटल का गेहूं का किसान ढूंढ रहा है, इकतीस सौ रुपए कुंटल का धान वाला ढूंढ रहा है, बहनें ढूंढ रही है कि साढ़े चार सौ रुपए में गैस की टंकी की गारंटी अभी दो हजार तेईस में ही लेके गए थे, उसका क्या हुआ? तीन हजार से शुरू करके दस हजार तक करने वाले थे, उसका क्या हुआ? बेरोजगार युवा ढूंढ रहा है, उसका क्या हुआ? मूल मुद्दों से कैसे हिंदू मुसलमान, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा, ये समझ ले, जनता समझ चुकी है। और जो गारंटियां झूठ की दी थी और जो कहीं ना कहीं चार सौ गैस की टंकी पे डायन कहते थे, बारह सौ पे विकास कह रहे हैं, सत्तर पेट्रोल था जब एक सौ तिरतालीस डॉलर क्रूड ऑयल था, आज सत्तर डॉलर क्रूड ऑयल के ऊपर कहीं ना कहीं ये एक सौ दस बेच रहे हैं। तो जनता सब समझ रही है कि किसकी गारंटी क्या है क्या नहीं। युवाओं को रोजगार कब दोगे, इसके ऊपर बात करते हैं। इतने बड़े तीसरे टर्म की बात कर रहे थे, उसमें बात करते ना, हमने पांच साल दस साल में किया क्या। थर्ड इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, आपने पचपन लाख करोड़ के कर्ज को दो सौ पांच लाख करोड़ का कर्ज पहुंचा दिया। और हालत क्या है आज, स्थिति परिस्थितियां देश के अंदर, विश्व के अंदर, आप कर्जदार होते जा रहे हो, इसे कह रहे हो रोजगार किस ओर दिया। हमने कहा है न्याय देंगे, युवाओं को रोजगार देंगे, एक लाख रुपए साल का देंगे, महिलाओं को न्याय देंगे, श्रमिकों को न्याय देंगे, जातिगत आर्थिक उसको करवाएंगे जनगणना। और इधर की बातें उधर की बातें, किस घोषणा पत्र में क्या लिखा है पढ़े तो सही, अनपढ़ लोग।
ठीक है, आऊंगी आपके पास। सलमान नंगेले जी वरिष्ठ पत्रकार हैं। सर, अगर मैं आपका स्वागत करने में रह गई हूं तो सब माफी उसके लिए, क्योंकि मुझे डिस्टर्ब कर दिया गया था। लेकिन सर समझना चाहूंगी आपसे, मोदी मैजिक वर्सेस मुद्दों की बात, ये कांग्रेस का कहना है कि हम तो मुद्दों की बात कर रहे हैं, वो मोदी मैजिक के भरोसे हैं। लेकिन ये बताइए कि मुद्दे नजर भी आ रहे हैं या कोई बात भी कर रहा है या सिर्फ शोर हो रहा है?
देखिए अपर्णा जी, ये जो चुनाव है ये पिछले चुनाव की तुलना में एकदम अलग होता जा रहा है और मुद्दे की बात कोई नहीं कर रहा, पार्टी विचारधारा की बात कोई नहीं कर रहा, अपने घोषणा पत्र की बात कोई भी राजनीतिक दल नहीं कर रहा है। और जिस तरह से जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है, ईसीआई को नोटिस देना पड़ रहा है, ये राजनीतिक दलों को सोचना चाहिए कि हम जो वेलफेयर गवर्नमेंट का काम करना चाहिए। यदि आप सत्ता में हैं तो आपको अपने दस साल का कार्यकाल बताना चाहिए, विपक्ष को अपना विजन बताना चाहिए कि हमारा विजन ये है। लेकिन विपक्ष के नेता जो कि माने जाते हैं माननीय राहुल गांधी जी, जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री को लेकर अमर्यादित असंसदीय भाषा का उपयोग करते हैं, उनको बचना चाहिए। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी पद की गरिमा के अनुकूल बयानबाजी नहीं करते, वो थोड़ा सा उनको संयम बरतना चाहिए, क्योंकि जो देश का प्रधानमंत्री होता है वो नैतिक बात करता है, वो देशव्यापी बात करता है, देश को जोड़ने की बात करता है, देश के उत्थान की बात करता है, लोगों के कल्याण की बात करता है, अपना विजन बताते हैं, ना कि आप इस तरह की बात करें जो कि किसी धर्म विशेष को टारगेट कर रही हो या किसी जाति को टारगेट कर रही हो या कुछ ऐसा कोई विषय रखें जो कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन हो, इससे उनको भी बचना चाहिए। लेकिन अभी भी पांच फेज का वक्त है, राजनीतिक दलों के नेताओं को, पार्टी के अध्यक्षों को, माननीय जेपी नड्डा जी को, खड़गे जी को सोचना चाहिए कि हमको ईसीआई नोटिस दे रहा तो हम किस ओर अपने नेताओं को, जो स्टार कैंपेनर है उनको हम गाइडलाइन जारी करें कि आप इस तरह की बातचीत कीजिए, आप विचारधारा की बात कीजिए, आप अपने घोषणा पत्र की बात कीजिए, साथ में आप कैंडिडेट की खूबियां बताइए ना, आप कैंडिडेट की खूबियां नहीं बता रहे। ये बात बिल्कुल सही है कि भारतीय जनता पार्टी पूरे तरीके से माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो जो ब्रांड जो ब्रांड है, उनके भरोसे, उनकी क्रेडिबिलिटी के भरोसे हैं, और जो नैरेटिव सेट किया गया था 22 जनवरी 2024 में जो रामलला का प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन हुआ था, उसके बाद से वो 370 को जम्मू कश्मीर से कनेक्ट करने की जो कोशिश की गई थी या जो केंद्र की योजनाएं हैं उस पर ही बीजेपी के कैंडिडेट का पूरा जोर है और बीजेपी के उम्मीदवार अपनी तरफ से कोई बहुत ज्यादा मेहनत नहीं कर रहे जितना कांग्रेस के उम्मीदवार कर रहे हैं।
ठीक है सर, मैं स्लो वेटिंग, स्लो वोटिंग जो ट्रेंड देखने को मिला, दिनेश जी आपसे समझना चाहूंगी, क्या ये कहा जा रहा है कि जो जीतने वाला दावा कर रहा है बीजेपी का खेमा, उसके कार्यकर्ता सोच रहे हैं कि भाई हम तो जीत ही रहे हैं, और दूसरा खेमा सोच रहा है कि वो तो दावा ही 400 पार का कर रहा है इसलिए वो भी बाहर नहीं निकल रहा, ये वजह है या मतदाताओं में कोई निराशा है या उतने वो जागरूक करने में उन्हें नाकाम रहा है चुनाव आयोग, क्या वजह रही कि जो स्लो वोटिंग ट्रेंड हमने देखा?
जी बिल्कुल, आप ठीक कह रही हैं। इस बार चौदह उन्नीस की तुलना में वोटिंग बहुत कम हो रही है। मुझे लगता है कि महिलाएं कम वोट कर रही हैं। विधानसभा में महिलाओं ने ज़्यादा वोट किया था, इस बार लगता है लाडली जो बहना योजना का असर था कम हो रहा है। यूथ बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा था, मुझे लग रहा है यूथ कम वोट कर रहा है। दोनों तरह की बातें हैं जो आपने बताई। एक तो भाजपा वाले ये समझ रहे हैं कि हम तो जीत ही रहे हैं, पार्टी जीत ही रही है, अच्छी तरह मेजॉरिटी में आ रही है, हमारा वोट न जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा। एक वजह ये हो सकती है। दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि भाजपा ने बड़ी तादाद में कांग्रेसियों को अपनी पार्टी में ला लिया है। कांग्रेस के छोटे से कार्यकर्ता से लेकर बड़े नेता तक भाजपा में शामिल हो गए हैं, तो भाजपा ही कहीं ना कहीं उसको लेके असंतुष्ट या नाराज है, उस तादाद में उस तादाद में मतदाताओं को नहीं निकाल पा रहा है। कांग्रेसियों कांग्रेसियों का नाराजगी है। जहां तक कांग्रेस का सवाल है, कांग्रेस में भी भगदड़ के कारण एक निराशा का, हताशा का भाव देखने को मिल सकता है। कांग्रेसी सोचते हैं कि सरकार तो हमारी आना नहीं है, नेता छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, इस कारण उनमें उत्साह नहीं हो सकता है। तो वोटिंग कम होने के कई कारण हो सकते हैं। इसमें कौन जीत जाएगा, कौन हार जाएगा, कम वोटिंग किसके फायदे में जाएगी, किसके नुकसान में जाएगी, ये कहना कठिन है।
यश भारतीय जी, मुद्दों की बात पर आ जाते हैं अब यहाँ पर। मुद्दों की बात यह है कि जहां दावे अपने अपने थे, उनसे भटकते भटकते राहुल गांधी का बयान देख लो, फिर मंगलसूत्र विरासत टैक्स की बात देख लो, क्यों आखिरकार ये लोकसभा की लड़ाई यहां आ गई है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उसको सरकार की उपलब्धियां बतानी चाहिए और सरकार की उपलब्धियां बताएंगे, जमीन पे जनता स्वीकार करेगी। भारतीय जनता पार्टी ने क्या बात कही कि हम हर पोलिंग बूथ पे 370 बढ़ाएंगे। आज ही भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जी ने एक प्रेस वार्ता करी है और उसमें तमाम दिक्कतें बता दी कि वोटिंग प्रतिशत क्यों कम हो रहा है। उसमें शादी का भी बहाना बता दिया, उसमें मौसम का भी बहाना बता दिया, उसमें तमाम बहाने बता दिए। यानी चुनाव शुरू होने से पहले ही भारतीय जनता पार्टी हार गई है, जिस तरीके से वोटिंग प्रतिशत कम हुआ है। क्योंकि आप तो तैयारी कर रहे थे हम ज्यादा वोट डलवाएंगे, तो आप पहला चुनाव तो हार चुके हैं, जो ज्यादा वोट डलवाने से आप कामयाब नहीं है। दूसरी बात, ये छोटे दिल के लोग हैं, इनका दिल बहुत छोटा है, ये देने वाले लोग नहीं, ये छीनने वाले लोग हैं। मंगलसूत्र की बात करते हैं, मंगलसूत्र का भाव क्या है? आज कितनी महिलाएं मंगलसूत्र पहन पा रही हैं? ये सवाल उनसे पूछे ना जनता से जाके। अभी वरिष्ठ पत्रकार जी ने बताया महिलाओं ने वोट प्रतिशत कम किया है, युवाओं ने वोट प्रतिशत कम किया है। ये रोजगार देने में विफल हैं, ये देश की रक्षाओं की बात करते हैं, तमाम इंटरनेशनल मुद्दे बनाते हैं, जैसे भी चुनावी इकोनॉमी की बात कर रहे थे, इकोनॉमी बहुत मजबूत हो जाएगी। देश का सैनिक जो देश की रक्षा करता है उसको भी संविदा पे साढ़े सात चार, साढ़े चार साल का कर दिया, उसको भी कच्ची नौकरी पे ले आए, पक्की नौकरी पे ले आए। ये भोपाल राजधानी है, ये बदनाम हुआ व्यापम के नाम से पूरे देश में। तीन तीन बार प्रवेश परीक्षा का नाम बदल दिया, लेकिन स्थिति वहीं के वहीं है, वही घपले है, वही भ्रष्टाचार है। यही भोपाल है, बीआरटीएस कॉरिडोर बनाया, बंद किया, साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का हुआ। आलोक शर्मा जी महापौर हैं, इन्हीं के रहते हुए होशंगाबाद रोड पर साइकिल ट्रैक बनाया गया, उन्होंने खुद उद्घाटन नहीं किया। वो जो करोड़ों रुपए बर्बाद हुए वो किस किस शैली पे जाएंगे? दो बार विधानसभा चुनाव लड़ चुके आलोक शर्मा जी, दोनों बार जनता ने ठुकराया। एक बार तो भारतीय जनता पार्टी में ही विरोध हो गया, जब न्यू मार्केट के अंदर उनके दोस्त शिवराज सिंह जी ने उनका नाम घोषित कर दिया, तो भारतीय जनता पार्टी में विरोध हो गया, इसीलिए उनको टिकट नहीं दिया गया। तो ये भारतीय जनता पार्टी के जो अंदर खाने में झगड़े हैं, जो भीड़ इकट्ठी हो गई है, एक्सपायरी डेट की दवाइयां भी जो उन्होंने अपने मेडिकल स्टोर में भर ली हैं कांग्रेस पार्टी के नाम पे, अन्य दलों के नाम पे, वो सब किसी काम की नहीं है। और हो क्या रहा है, हो क्या रहा है, ये समझाना चाह रहे हैं अपने भारतीय जनता पार्टी के लोगों को कि देखो भले ही एक्सपायरी डेट है, तुम चले जाओगे तो तुम भी एक्सपायरी हो जाओगे कांग्रेस या अन्य दलों में जाके। तो अपनी भीड़ को संभालना चाह रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी में, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी बनाई, चाहे मैं वरिष्ठ नेता प्रभात झा जी का नाम लेने की कोशिश करूं जो ग्वालियर में इनके कुशवाहा कैंडिडेट के लिए प्रचार नहीं कर रहे हैं, चाहे नारायण सिंह कुशवाहा जी ओबीसी प्रदेश अध्यक्ष हैं इनके, वो अपने कैंडिडेट नारायण सिंह कुशवाहा के लिए ग्वालियर में प्रचार नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी नाखुशी बहुत सारी, तो केवल भारतीय जनता पार्टी की नाखुशी को संभालने के लिए ये एक प्रायोजित कार्यक्रम चल रहा है कि दूसरे दल के लोग आ रहे हैं।
ठीक है डॉक्टर वाजपेयी, जिनको आप 370 प्लस करने के लिए लेकर आए थे, उनको यश भारती जी एक्सपायरी दवाई बता रहे हैं। आपका जवाब जल्दी से, फिर मैं जनता के बीच जाऊंगी।
देखिए, एक तो मैं थ्री वर्सेस वन हो रहा हूँ, ये आप भी देख रही हैं, पर एनीवे नहीं नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन हम कमजोर नहीं हैं, तो इसीलिए I respect you.
ये पहली बार हुआ है।
मेरे पास तो पूरे पन्ने ही पन्ने हैं, लेकिन ये एजेंडा किसने बदला? देखिए, आपने भी बहुत अच्छे से जानती हैं, ख्यातिनाम पत्रकार हैं, ये एजेंडा राहुल गांधी ने खुद ही बदल दिया। उन्होंने बोल दिया, अब मंगलसूत्र तो मैंने तो नहीं कहा था, ये लेके आ गए ना, अब मैं बताता हूँ वो है क्या। बेसिकली राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि मैं फाइनेंशियल ऑडिट करूंगा सभी जातियों का। तो ये कौन सा एजेंडा है चुनाव का, आप बताइए? मतलब ये आ जाएंगे तो ये जातिगत फाइनेंशियल ऑडिट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे? उसके बाद वो ये कहते हैं कि मैं दस परसेंट जितने भी हैं, जैन साहब हैं, अग्रवाल साहब हैं, जिन्होंने खूब पैसा इकट्ठा कर रखा, उनसे पैसा लूंगा, और ये बाइट है उनकी, और पैसा लेके मैं माइनॉरिटीज को दे दूंगा। ये कौन सा तरीका है साहब? ये मुझे बताइए, ये एजेंडा किसने सेट किया? सैम पित्रोदा ने क्यों चुनाव के समय में ये बोला, जो उनके गुरु हैं, उनके सलाहकार हैं, कि मुझे ये बहुत पसंद है कि 55 परसेंट पिताजी का जो संपत्ति है वो सरकार ले लेगी। तो मतलब 20 एकड़ का मेरा बेचारा किसान है तो उसके बच्चों को 10 एकड़ जाएगा, 10 एकड़ जो है वो सोनिया जी के बच्चों को चला जाएगा। ये कौन सा लॉजिक हुआ? भाई सोनिया जी के बच्चे काम नहीं कर पा रहे तो इसलिए मेरे पन्नालाल के बच्चे को क्यों तंग कर रहे हो, उसका हक क्यों छीन रहे हो? ये बहुत इलॉजिकल और एब्सर्ड चीजें हैं। इसने क्या किया है कि चुनाव का पूरा एजेंडा बदल दिया है। और मैं तो आपके सामने आया हूं, मैं आपको एक ही आंकड़ा बताता हूं। जब हमने यहाँ पर सरकार ली थी तो नेशनल हाईवेज केवल 92 किलोमीटर थे। Can you imagine this thing? आप अपनी यूनिट के पुराने लोगों से पूछिएगा, four lane national highways 92 kilometre थे और आज 4432 किलोमीटर है। तो ये हमारा काम है। जब हमने सरकार ली थी या केंद्र में सरकार ली थी तो एक एम्स Congress ने बनाया था, छह एम्स अटल जी ने बनाए थे और पंद्रह एम्स किसने बनाए हैं? नरेंद्र मोदी जी ने बनाए। तो देखिए, हमारे पास तो डेवलपमेंट का बड़ा भारी एजेंडा है, लेकिन उस पर राहुल गांधी फेल होते हैं। उनके पास कैंडिडेट नहीं है, भोपाल का कैंडिडेट कोई पहचानता नहीं है कौन है, कार्यकर्ता बूथ पर नहीं है, कैंपेन नहीं है। एक बड़ा इंटरेस्टिंग आंकड़ा आपको दे रहा हूं दस सेकेंड में। आप कैंपेन देखिए, हमारी स्टार प्रचारकों की लिस्ट है, इनकी स्टार प्रचारकों की लिस्ट है। madhya pradesh के बाहर के टॉप ट्वेंटी स्टार प्रचारक दोनों के ले लीजिए। हमारे सारे स्टार प्रचारक जनता के बीच जा रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, अपने विषय को रख रहे हैं। इनके लोग आ ही नहीं रहे, ना राहुल जी आ रहे हैं, ना सोनिया जी आ रही, ना प्रियंका जी। और कहां से लड़ेंगे चुनाव जब आप और मैं बात कर रहे हैं, ये भी तय नहीं है। ये कैसा चुनाव?
ठीक है, अवनीश बुंदेला जी भी यहाँ पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अवनीश जी डिबेट में जुड़ते हुए अक्सर हम पर सर खड़े हो जाइए, कुर्सी छोड़नी पड़ेगी, कुर्सी का मोह क्यों नहीं त्यागते हैं लोग? सर ये बताइए, वो कह रहे हैं कि ना तो आपके स्टार कैंपेनर आने को तैयार हैं, आप लोगों को उम्मीदवार नहीं मिल रहे थे इसलिए किसी को भी उतार दिया चुनावी मैदान में।
देखिए, हमने तो ये देखा है कि भाजपा के लोगों ने टिकट वापस किए हैं। कई एक बड़े खिलाड़ी, एक बड़े जो फिल्म अभिनेता भी थे भोजपुरी, उनने टिकट वापस किए भाजपा के। किसी भी Congress के प्रत्याशी ने टिकट वापस नहीं किया। और हम तो ये देख रहे हैं,
टिकट लेने के बाद पार्टी बदल दी उन्होंने सर, बॉक्सर वीरेंद्र की बात कर रही हूँ।
देखिए हम तो ये भी देख रहे हैं कि जो 400 पार 400 पार का नारा लगा रहे थे, जैसे जैसे दो चरण के मतदान हुए हैं अब इनके भाषण बदलते जा रहे। अब ये कह रहे हैं अगर Congress जीत गई तो, अगर Congress को वोट दिए तो, अभी डॉक्टर साहब भी वही कोट कर रहे थे। मैं कहना चाहूँ सोने की बात चल रही है, सोने को छब्बीस हजार रुपए प्रति तोला पहुंचने में लगभग सत्तर साल लगे और मोदी जी के कार्यकाल में दस साल में चौहत्तर हजार पहुंच गया। उन्होंने छीना है माँ बेटियों के जो मंगलसूत्र का सोना है। आज की तारीख में गरीब आदमी मंगलसूत्र नहीं दे सकता है क्योंकि चौहत्तर हजार रुपए तो वो भी आप बनाओगे पांच ग्राम का बनता है, मतलब कहां से लाएगा चालीस हजार, जबकि यहाँ पे छियालीस रुपए प्रतिदिन आय है लगभग बीस प्रतिशत लोगों की। ये मैं नहीं कह रहा, ये खुद मोदी सरकार का आंकड़ा कह रहा है।
ठीक है, हाँ आपकी बात आ रही हूँ जी, आगे आइए।
जी, मेरा एक विनम्रता पूर्वक सवाल है माननीय वाजपेयी जी से कि जो झूठ की पर्ची भाजपा कार्यालय से मिलती है तो उसे पब्लिक के बीच में जाके परोसने का काम ना करें। ये हमेशा ये टीवी चैनल पर बैठेंगे तो रोजगार, रोजगार के बिना आत्म, रोजगार के बिना जो युवा आत्महत्या कर रहा है उसके रोजगार की बात नहीं करेंगे। दाम के बिना किसान मिल रहा है, मर रहा है, उसके दाम की बात नहीं करेंगे। सम्मान के बिना रोज दिनों दिन अत्याचार और महिलाओं के ऊपर, उस अत्याचार पर बात नहीं करेंगे। madhya pradesh की बात करूं तो madhya pradesh में एक तो भर्तियां नहीं निकलती और गिनी चुनी भर्तियां निकलती, चाहे पटवारी हो, नर्सिंग का हो या पुलिस का हो, उसका सरकार की स्ट्रेटेजी होती है इसको केस में उलझा दो, उलझा दो ताकि ये युवा आत्महत्या करने पर मजबूर हो। इस विषय पर बात नहीं करेंगे। अगर हम युवा अपने हक के लिए सड़क पर भी लड़ने जाएं तो लाठियां, डंडे और जेल में ठुसवा देंगे, केस लगवाएंगे ताकि ये दोबारा रोजगार मांगने ना आए हमारे पास। तो बस मेरा विनम्रता पूर्वक ये सवाल है कि आप हमें राम मंदिर, जाति, धर्म, मंगलसूत्र इसमें उलझाने की कोशिश न करें। आज का युवा समझदार हो गया है, इसका जवाब हमें दें कि विकास कैसे होगा जब देश का युवा जो भविष्य का निर्माण करने वाला होगा देश को ऊंचाइयों पर ले जाएगा। अगर देश का युवा आगे नहीं बढ़ेगा तो देश विकास कैसे करेगा?
जातिगत आरक्षण पर बात विनम्रता पूर्वक मैं भी कह रही हूँ, राहुल गांधी ने भी की है
जी, मैंने जातिगत आरक्षण की बात नहीं की, मैं ये बोला हूं किसी भी जाति का हो युवा अगर पढ़ा लिखा है तो उसको रोजगार की व्यवस्था होनी चाहिए।
वो ठीक है, ठीक है, लूंगी आपका जवाब यहाँ से। जी,
मैं अपने Congress के मित्रों से पूछना चाहूंगा, आरोप प्रत्यारोप के अलावा आपके पास कुछ है क्या? मैं बताता हूं भारतीय जनता पार्टी का विजन क्या है। आज आप किसी भी लाभार्थी के पास चले जाइए, भारतीय जनता पार्टी अंत्योदय के लक्ष्य को लेकर के चल रही है। अंत्योदय का मतलब अपने Congress के साथियों को मैं बता दूं, हमारा पथ भी अंत्योदय है, प्रण भी अंत्योदय और लक्ष्य भी अंत्योदय, यानी कि पंक्ति में खड़ा आखिरी व्यक्ति की चिंता करना भारतीय जनता पार्टी की रीति भी और नीति भी है।
वो कह रहे हैं पहले पांच को रोजगार नहीं मिल पा रहा।
मैं, मैं बता रहा हूं, मैं रोजगार की बात मैं बता रहा हूं,
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, वो कह रहे हैं पहले पांच को रोजगार नहीं मिल पा रहा, आखिरी व्यक्ति की बात कर।
मैं बता रहा हूं, मैं रोजगार की बात बता रहा हूं। आज इनसे पूछे भारत के अंदर कितने यूनिकॉर्न कंपनीज है, एक सौ से ज्यादा यूनिकॉर्न कंपनीज है। इनके लिए रोजगार का मतलब मुंह में लाके खाना देना नहीं है।
आठ हजार करोड़ से ज्यादा की वैल्यूएशन होती है एक कंपनी की, तब जाके वो यूनिकॉर्न कंपनीज बनती है। रोजगार का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ आपके पास भर्तियां आ रही है, आपने क्या किया। आज आप देख लीजिए जो ईपीएफओ है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, उसके आंकड़े देख लीजिए। अगर आप किसी रोजगार के लिए है ही नहीं, किसी कंपनी में आपकी नौकरी है ही नहीं, तो ईपीएफओ का डेटा कैसे बढ़ रहा है? ये बात करते हैं किसान की। आज प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, मुख्यमंत्री कृषक सम्मान निधि के द्वारा उनको सम्मानित किया जा रहा है। अगर आप बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा हमारे जितने गरीब भाई बहन है उसको आवास देने, आवास देने का काम किया जा रहा है। महिलाओं को सशक्तिकरण करने के लिए तैंतीस परसेंट महिलाओं को आरक्षण दिया गया। इनके पास कोई विजन नहीं है, सिर्फ ये आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं। मैं भी एक युवा हूं और आज मैं सक्षम हूं कि मैं पचास लोगों को रोजगार दे सकूं, क्योंकि हम मैं आईटी कंपनी का मालिक हूं और मैं आईटी कंपनी का मालिक हूं और मैं आईटी हेड भी हूं।
क्या करते हैं आप?
और इनसे पूछिए कि इनके पास किस प्रकार का डेटा। आज हम अपने कार्यकर्ताओं के बल पे और जो हमारे लाभार्थी हैं इनके बल पे फिर से सरकार में वापस आने जा रहे हैं। इनके पास कोई विजन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आरोप प्रत्यारोप की राजनीति कर रहे हैं।
कुणाल जी, बड़ा बड़ी हंसी आ रही है आपको, है?
बिल्कुल हंसी आ रही है कि जिस प्रदेश और देश को बेरोजगारों का प्रदेश बना दिया, आज ना तो इनके इसके जो घोषणा पत्र है उसमें कोई विजन है, ना जो दो करोड़ साल के रोजगार की कही थी दस करोड़ साल पांच साल दस साल के अंदर हो जाना चाहिए बीस करोड़, तो ना उसका विजन है कि हमने इतने रोजगार दे दिए और हिंदू मुस्लिम और इससे बाहर ही नहीं आ रहा। हमने विजन दिया है एक लाख रुपए साल का जो भी ग्रेजुएट युवा होगा उसको देंगे और कहीं ना कहीं उसकी तैयारी कराने के लिए देंगे। दूसरी चीज, हमने सीधा विजन दिया तीस लाख सरकारी पद खाली पड़े उसे भरने का काम करेंगे, स्टार्टअप के लिए फंड देने का काम करेंगे, जो एजुकेशन लोन के लिए पढ़ते हैं पंद्रह मार्च तक के सारे एजुकेशन लोनों को माफ करने का काम करेंगे। हमने विजन सीधा स्पष्ट दिया कि युवाओं के लिए क्या करेंगे, महिलाओं को हमने ये इनने वादा जरूर कर दिया था कि तीन हजार से शुरू करके दस हजार तक देंगे, साढ़े आठ हजार रुपए महीने का, एक लाख रुपए साल का महिलाओं को हम देने का काम करेंगे। किसान का कर्जा माफ करेंगे, जो कर्ज चढ़ा है, ये कह के गए थे, गारंटी लेके गए थे कि सत्ताईस सौ रुपए कुंटल गेहूं मिलेगा और उसको खरीदा जाएगा। आज किसका गेहूं खरीदा जा रहा है? आज किसानों से जब बेचने जा रहे थे एफएक्यू के नाम से लड़ाई लड़ाने का काम करते हैं। स्पष्ट है ये किसान विरोधी है, नौजवान विरोधी है, जनता विरोधी है और झूठी बातें, एक भी बात इनके भाषण में देश के प्रधानमंत्री बनाए ना, इतने बड़े बड़े।
ठीक है, आप कह रहे हैं आपके पास विजन है, लेकिन आपका विजन समझ क्यों नहीं पा रहे? जी
जिस विषय पर किसी ने
क्या बोल रहे हो?
सॉरी सॉरी मैम, जिस विषय पर किसी ने बात नहीं की उस पर भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है।
किस विषय पर?
गेमिंग इंडस्ट्री, गेमिंग इंडस्ट्री बहुत दिनों से भार, भारत में बूम कर रही है, लेकिन उस विषय पे किसी भी राजनेता, किसी भी नेताओं ने बात नहीं की। सिर्फ भारतीय जनता पार्टी ने बात की और अभी उसकी बैठक भी हुई है और मोदी जी ने उस पर निर्णय भी लिया है कि हम बहुत से इंफॉर्मेशनल गेम बनाएंगे जो कि हमारे बच्चों के दिमागी उसमें हेल्प करेगा। Thank you.
गेम खेलते हो तुम?
हाँ, मैं गेम खेलता हूँ। मैं पबजी और बीजीएमआई जैसे गेम खेलता हूँ, जिससे हमारे देश को बढ़ोतरी मिलेगी।
अच्छा, गेम खेलने से देश को बढ़ोतरी मिलती है।
ई स्पोर्ट्स, मेरा सपना है कि मैं एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर बनूं।
ठीक है, आप आइए, आप क्या बोलना चाह रही है?
मैम, मेरा सवाल कुणाल सर से है कि कुणाल सर, Congress पार्टी इतनी हतोत्साहित क्यों हो गई है? भाजपा जहां अब की बार 400 पार का नारा आत्मविश्वास में दे रही है, जैसे कांग्रेसी अति आत्मविश्वास कहते हैं, वहां जीतू पटवारी जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं, या कोई भी Congress का नेता आज तक ये नहीं कह पाया कि हम 410 सीटें लाएंगे। madhya pradesh में कह रहे हैं कि 8 से कोई भी नहीं कह पाया, और, और madhya pradesh में कह रहे हैं, कभी कहते हैं कि 8 सीटें जीत पाएंगे। आज बड़ी मुश्किल से जीतू पटवारी जी कह पाए आधी सीटें। अगर Congress ने काम किया है तो क्यों नहीं कह पा रहे कि हम 29 की 29 सीटें जीतेंगे? उनके मुंह से आज तक क्यों नहीं निकल पाया कि वो कह पाए कि 29 की 29 सीटें वो जीतेंगे?
जिनका हाथ सबसे लंबा उठा है उनके पास।
देखिए, मेरा नाम मुजाहिद सिद्दीकी है, मैं भोपाल शहर राजधानी का एक नागरिक हूं।
नाम बताइए पहले अपना।
मैं यहाँ पर जितने भी हमारे बीजेपी के साथीगण हैं और हमारे बीजेपी के नेताजी यहाँ पर रहेंगे, मैं इनसे सिर्फ एक ही बात करना चाहूंगा, महंगाई पे बात करें, रोजगार पे बात करें, किसानों पे बात करें, गैस सिलेंडर पे बात करें, हिंदू मुस्लिम नहीं चलेगा। अब, अब जनता समझदार हो चुकी है, देश की जनता, अब हिंदू मुस्लिम नहीं चलेगा, गाय नहीं चलेगी, तलाक नहीं चलेगी, ये सब इनके जो ढो, जो ढोकले थे ये सब निकल चुके हैं। अब सिर्फ आप मुद्दे की बात करें, क्योंकि जिस राजधानी में नरेंद्र मोदी जी का रोड शो फ्लॉप हुआ है, ये कहीं ना कहीं पूरे मध्य प्रदेश में सही।
फ्लॉप हो गया, फ्लॉप हो गया।
हाँ, फ्लॉप हो गया ना मैडम, फ्लॉप हो गया, फ्लॉप। ये, ये भोपाल की जनता बताएगी, ये भोपाल की जनता बताएगी, मुजाहिद सिद्दीकी नहीं बोलेगा, भोपाल की जनता बता रही है।
अरे वाजपेयी जी, भैया आईटी से आईटी कंपनी चलाते हो ना, जो नेताजी हैं उनसे तो पूछ लूं। हाँ
देखिए
सर, वो तो फ्लॉप शो बता रहे हैं,
देखिए एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि जो युवा Congress में है, मैंने नहीं, देश ने नहीं, उनको राहुल गांधी ने बेरोजगार कर रखा, मैं कुछ नहीं कर सकता। हमारे पास तो हमने जैसे madhya pradesh का बताएं तो लगभग 11 लाख ऐसे युवा हैं जिनको हमने प्राइमरी सेक्टर पे लोन देके और वो बहुत अच्छा सा इंडस्ट्री अपनी सब चला रहे हैं। हमारे स्टार्टअप्स की बात की गई, हजारों स्टार्टअप है भैया, Congress का मैं कुछ नहीं कर सकता।
बोलने दीजिए। जब कुणाल जी बोल रहे थे वो सुन रहे थे ना, तो फिर अनुशासन बना के रखिए। मैं आऊंगी आपके पास, शांत हो जाइए।
बोलने दीजिए।
देखिए, वो Congress है, वो नहीं समझेगी चाहे कितनी बार हार जाए। और मेरे मित्र हैं, मेरे साथी मुस्लिम भाई हैं, मेरे भाई ट्रिपल तलाक छाती ठोक के खत्म किया है, स्वागत करो उसका। हलाला छाती ठोक के खत्म किया है, आप नहीं कर पाए, सत्तर साल नहीं कर पाए। तो इसीलिए बहनों के अधिकार के लिए जब मिलता है तो ऐसे नहीं बिलबिलाना। और मुझे अच्छा लगता जब बहनों को संपत्ति के अधिकार की बात मोदी जी ने करी है, तब आपके राहुल गांधी आकर उस संपत्ति के अधिकार को हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की तरफ मोड़ रहे हैं। बहुत दुखद बात है ये। और
मणिपुर और संदेश खाली की बात में madhya pradesh की महिलाओं की बात कब होगी?
देखिए, महिलाओं की बात तो ये है कि एक ही महिला प्रत्याशी थी जिसको सांसद बनाया, प्रज्ञा ठाकुर जी का, तो उनका टिकट क्यों काटा? बड़ा गर्व से उनको उस पार्टी के अंदर लेके आए थे और अब टिकट काट दिया। वो प्रज्ञा ठाकुर जिन्होंने आरएसएस की एक संघी की हत्या की थी और शिवराज सरकार ने गिरफ्तार किया था, वो प्रज्ञा ठाकुर जो बम ब्लास्ट में आतंकवाद के आरोपी है।
I object, I object, I object under ये सब जुडिस, नहीं नहीं नहीं, ये मैटर सब जुडिस
मैं नहीं नहीं पहले ना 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 पहले आप पहले प्लीज प्लीज पहले बात पहले बात पहले बात ना ना
आपत्ति सुन लीजिए,
है, मैटर सब जुडिस है।
पूरी बात है ना, उनका समय उनका समय मिलेगा,
मैं
आपके
उनको समय
नहीं नहीं,
पास लौट रही आपत्ति, उनकी आपत्ति सुन लीजिए,
मिलेगा। अपनी सीट छोड़ के आ गए, घबरा गए घबरा गए घबरा गए, अपनी सीट छोड़ के आ गए।
बात नहीं, गलत बात नहीं करेंगे, सब जुडिस है, मैटर सब जुडिस है,
पहले मेरी बात,
विचाराधीन है।
मैटर सब जुडिस है, कोई हत्या नहीं करी है, कोई हत्या नहीं करी है।
पहले मेरी आतंकवादी के आरोपी हैं, आतंकवाद के आरोपी हैं, आरएसएस के आरएसएस के संग
मैं फिर कह रहा हूँ अपर्णा जी, आपका चैनल लायबल होगा,
आप बहस को डिरेल कर रहे हैं।
शिवराज सरकार ने गिरफ्तार किया था, शिवराज सरकार ने
आपका चैनल लायबल होगा, नहीं आपका चैनल लायबल होगा, आप मना करिए इनको, आपका
मैं मैं
शिवराज सरकार ने गिरफ्तार
चैनल लायबल होगा।
विच,
किया था।
हत्या नहीं करी गई है,
अगली बात, अगली
आप
सब जुडिस है ये,
बात, अगली बात,
आरोप और दोष में फर्क होता है ना यश भारती जी,
ये तो जाएंगे ही जाएंगे, गलत बात है।
आरोपी हैं आतंकवाद की,
नहीं,
आरोप है दोष में फर्क होता है।
तारीखें कर रही है, तारीखें कर रही है बम ब्लास्ट के आरोप की, तारीखें कर रही है बम ब्लास्ट की।
पहले आप ये बताइए, मैंने आपसे मामला क्या पूछा? यश भारती जी, बहस पूरी डिरेल कहीं की कहीं हो जाएगी, हंगामा यहाँ
हम भोपाल की बात कर रहे हैं। दूसरी बात, रोजगार की बातें हो रही थी। भारतीय जनता पार्टी के साथ ही बैठे, इनसे राजधानी भोपाल का रोजगार कार्यालय का नाम पूछ लीजिए। भोपाल में पता कहां है रोजगार कार्यालय का, बंद पड़ा है। दूसरी बात, कितना परेशान हो जाते हैं।
एक लाइन में बता देता हूँ, एक लाइन में बता देता हूँ, अरे इनको नौकरी नहीं चाहिए, मैं बता देता हूँ मैडम, एक लाइन,
दूसरी बात, दूसरी बात सुनिए, लीजिए जवाब, मौका दिया ना आपने। जातीय जातीय जनगणना, जातीय जनगणना, जातीय जनगणना वो विषय है,
अरे एक लाइन एक लाइन में जवाब, नहीं नहीं, एक लाइन में, ऑनलाइन है भाई, सारा रोजगार कार्यालय हमारा ऑनलाइन चलता है, इनको क्या समझेंगे, ये पढ़ते लिखते नहीं है।
हम पढ़ते लिखते नहीं है, जो बेचारे पढ़ते लिखते हैं वो राजधानी भोपाल के स्टेशनों पे ठोकर खाते हैं जब परीक्षा देने आते हैं। ढाई ढाई सौ रुपए, तीन सौ रुपए किराया देते हैं पूरे प्रदेश से आके। भोपाल राजधानी में उन बच्चों के लिए कोई व्यवस्था नहीं होती। किसी भी दिन आप सुबह पांच बजे आके देख लीजिए जिस दिन प्रवेश परीक्षा होती है। दूसरी बात, जातीय जनगणना का आपने सवाल किया था और इन्होंने भी आपसे वही बात कही। जातीय जनगणना से जो एक्सरे होगा, या तो इनको जनगणना का ज्ञान नहीं है, अभी पढ़ने लिखने की बात कर रहे थे। जातीय जनगणना जब होगी तो आर्थिक गणना भी होगी, सामाजिक गणना भी होगी, शैक्षणिक गणना भी होगी, तब पता चलेगा देश में जाति के आधार पर कौन सामाजिक तौर पर पिछड़ा है, कौन शैक्षणिक तौर पर पिछड़ा है, कौन आर्थिक तौर पर पिछड़ा है। आज देश में 10 से 15 प्रतिशत लोगों को सामान्य कहा जाता है, नॉर्मल कहा जाता है, यानी पिचासी प्रतिशत नब्बे प्रतिशत इस देश की जनता जो है एबनॉर्मल है, असामान्य है। आप नहीं चाहते कि सामान्य हो देश की जनता, मुख्य धारा में वो आदमी आए जो पिछड़ा है, शोषित है, वंचित है। ये चाहते हैं मनुस्मृति, क्योंकि इन्होंने जयपुर कोर्ट में मनु महाराज को स्थापित किया है, बाबा साहब को स्थापित करने में इनको शर्म आती है। संविधान बदलना चाहते हैं।
देखिए, ये तो ये तो मुफ्त का भाषण दे रहे हैं। देखिए, ये लोग हकीकत बात, इन्होंने जातिगत जनगणना क्यों करी पता है आपको? राहुल गांधी ने फिर अगेन क्या कहा हिंदी गठबंधन, उन्होंने कहा मैं जातिगत जनगणना करूंगा और करने के बाद ओबीसी का आरक्षण खींच के मुसलमानों को दे दूंगा। मुसलमान, और ये कर्नाटक में किया उन्होंने। ये लोग क्या है, दिखाते कुछ है करते कुछ है। ये डेवलपमेंट की बात करते हैं, 200 करोड़ रुपए बोरे से निकले हैं मुख्यमंत्री निवास के अधिकारियों के, 200 करोड़ कैश निकला है। 1300 करोड़ रुपए वल्लभ भवन से लूट का अड्डा बनाकर फर्स्ट फैमिली तक गया है, पहले परिवार, केस चल रहा है उसका। ये इतने भ्रष्टतम लोग हैं, कहते कुछ है करते कुछ।
सर एक मिनट, एक मिनट सर, मैं बाकी लोगों आऊंगी सबके पास, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, पीछे से हाथ जी।
तो मैं बीजेपी के प्रवक्ता से बस ये पूछना चाह रहा हूँ कि आ, 1989 से जो है बीजेपी की सीट रही है लोकसभा भोपाल में, आप हर बार अपना सांसद का प्रत्याशी क्यों बदल देते हैं? आपके क्या सांसद प्रत्याशी योग्य नहीं होते हैं क्या? बस मेरा आपसे ये सवाल है।
मैं ये कहना चाहता हूं कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा, अगर ये साथ हिंदू मुसलमानों का छूट जाएगा। दुआ कीजिए इनमें प्यार के रिश्ते रहे कायम, ये रिश्ता टूट जाएगा तो भारत टूट जाएगा। आज क्या क्या आवश्यकता पड़ गई कि देश के सर्वोच्च नेता को हिंदू मुसलमान की पिच पे आकर के खेलना पड़ रहा है? क्या भारतीय जनता पार्टी का विकास का वादा और दावा फीका पड़ गया है? अरे मुसलमान पांच वक्त अगर सर सजदे में रखता है तो इसी भारत की जमीन को चूमता है, इसी जमीन पे दफन हो जाता है। क्यों हिंदू मुसलमान आज बीजेपी कर रही है, इसका जवाब दीजिए।
पिछले दस सालों में पूरी की पूरी बीजेपी सरकार ने स्टूडेंट की सेफ्टी छीन ली है। देखा जाए तो इतने स्कैम्स हो चुके हैं, व्यापम घोटाला हुआ, नर्सिंग घोटाला हुआ, पटवारी स्कैम हुआ, पेपर लीक हुए, भर्ती घोटाला हुआ, पुलिस घोटाला हुआ, स्टूडेंट की सेफ्टी नहीं है। आज देखा जाए पूरा देश प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। क्यों इनकी बस अच्छी दोस्ती मोदी जी की अदानी और अंबानी जी से है, इसलिए हर चीज प्राइवेटाइज हो रही है। आज देखा जाए तो जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है, रोजगार की बात नहीं है। स्टूडेंट दस सालों में इतना घबरा चुका है कि उनके भविष्य का क्या हाल होने वाला है।
वाजपेयी जी, एक मिनट, कुणाल जी, कुणाल जी आ रही हूँ।
देखिए
सवाल उनसे है ना, सवाल उनसे।
देखिए जो देखिए जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ेगा, बहुत सीधी सी बात है। जब हमको सरकार मिली थी तो उस भाई को बताना कि हमारे पास 5 मेडिकल कॉलेज थे, आज 30 मेडिकल कॉलेज हैं। तो भैया पढ़ो ना।
तब हमारी 600 सीटें थी, आज 30,000 सीटें यदि देश में हैं तो आप इस चीज को समझो, 1 लाख से ऊपर डॉक्टर्स की सीटें हैं। हर जिले में इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज और उसके बाद एग्रीकल्चर कॉलेज बन रहे हैं। अब ये Congress के बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो हम क्या करें? ये राहुल गांधी में अपना भविष्य ढूंढ।
ये एक ने भेजा मुझे कि 5 साल तैयारी करने के बाद कोर्ट से जीते तो सरकार जा रही है कि इनको रोजगार नहीं देंगे, इसके लिए ऊपर कोर्ट में जा रही है। जो पद खाली पड़े उनको भरने में सरकार बच रही है और रिट लगा रही है वापस। ये अभी एक नौजवान ने आपका शो देख के मुझे भेजा कि या हाईकोर्ट के आदेश पर भी गरीब सवर्णों को नहीं मिली नियुक्ति, दायर की रिट अपील किसने?
सपोर्ट आपका कोई होमवर्क कर,
सरकार ने। स्पष्ट है युवाओं के साथ जो धोखा, यो बेरोजगारों का प्रदेश madhya pradesh को, और जिस तरीके से व्यापम और ये घोटाले नहीं है, योग्यताओं का बेरहम कत्ल और पढ़ने वालों का सामूहिक नरसंहार करा। इसीलिए दिन भर हिंदू मुस्लिम के ऊपर वोट मांग रहे, जो मूल मुद्दे उसके ऊपर बात नहीं कर रहे। इनके सांसद उमा भारती जी कहाँ गायब है? इनके जो लोग हैं यहाँ की प्रज्ञा जी इतना अच्छा काम किया तो उनको बुलाए ना,
अरे आप तारीफ कर रहे हैं उनकी।
नहीं नहीं अच्छा काम किया तो बुलाओ ना, प्रचार करने में बुलाओ ना, दोनों को कहाँ गायब है? स्पष्ट है जनता देखते ही ढूंढ रही है इनको कि कैसे सांसद होना चाहिए जिनको देखा ही नहीं है। स्पष्ट है इस बार Congress का इतना महत्वपूर्ण सांसद बनेगा और पूरी ताकत के साथ जनता भोपाल में देगी।
एक वोट एक नोट मांग रहे हैं अरुण श्रीवास्तव है, और वो कह रहे हैं मजबूत बनेगा। और वो सवाल बीजेपी वालों से ये है कि हर बार प्रत्याशी बदलने की आवश्यकता क्यों पड़ती है?
देखिए, ये तो एक पार्टी का अपना आंतरिक मामला है कि वो किसको चुनाव में उतारें किसको नहीं उतारें, लेकिन ये बात सही है कि जो मौजूदा सांसद रहते हैं उनको अपने पाँच साल का पूरा जो उनका कार्यकाल है उसके बारे में जो सांसद निधि है, तमाम तरह की जो उनको सुविधाएं मिलती हैं, या उन्होंने देश की संसद में अपने लोकसभा क्षेत्र के कौन कौन से बिंदु उठाए, क्या क्या उन्होंने चर्चा की, क्या क्या वेलफेयर गवर्नमेंट के लिए उन्होंने काम किया, वेलफेयर जनता के वेलफेयर के लिए, तो ये पूछना जनता का अधिकार है। लेकिन ये भी पार्टी का अधिकार है कि वो अपने किसको टिकट दे किसको ना दे। लेकिन जहां तक जो आपने एक वोट और क्या बताया आपने, देखिए जो अरुण श्रीवास्तव जी जो उम्मीदवार जिनकी आप चर्चा कर रहे हैं, तो देखिए एक बहुत कहने में बहुत सामान्य सी बात लगती है कि एक नोट और एक वोट, लेकिन चुनाव अलग मुद्दों पर लड़ा जाता है।
एक नोट,
चुनाव का जो विषय होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं। जैसे कि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की मंगलसूत्र के माध्यम से, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने नैरेटिव सेट करने की कोशिश की है सैम पित्रोदा की बात से। तो ये चुनाव जो होता है ना वो इन मुद्दों पर होता है। एक कोई कैंडिडेट।
ठीक है, हाँ।
विकास तो गोदी में ही खेल रहे हैं, दस साल से बड़ा ही नहीं हो पाया।
विकास के नाम पर यहाँ पर पिछले 40 साल से भारतीय जनता पार्टी का सांसद है। अट्ठासी के बाद कोई रोजगार का व्यवसाय नहीं है और यहाँ पर जो दिया है बीएचईएल आदरणीय नेहरू जी की देन था। उसके बाद जितने भी सांसद आए सब भ्रष्टाचार के नाम पर काम करा, वो बदल गए। और यहाँ की प्रज्ञा सिंह ठाकुर का टिकट क्यों कटा, पूछना चाहता हूँ भाई साहब से, उनको बताएं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक साल पहले madhya pradesh में सीखो कमाओ योजना लेके आई थी, उसमें युवाओं को क्या सिखा रहे थे? टायर रिपेयर करना, ढोल बजाना। वो योजना इनकी कहाँ गई? उसका स्टाइफंड इनने भाजपा कार्यकर्ताओं को बांट दिया, युवाओं को नहीं दिया। madhya pradesh के बेरोजगार युवाओं को स्टाइफंड नहीं दिया, वो भाजपा कार्यकर्ताओं में बटा। और madhya pradesh में आप देखिए भारतीय जनता पार्टी के राज में सिर्फ घोटाले हुए, युवाओं को छीला गया है, युवाओं के नाम छलावा किया गया।
मेरे को तो लगता है मैडम कहीं ना कहीं आरक्षण खत्म करना चाहिए, क्योंकि मैडम यहाँ पे ब्राह्मण लोग के लिए कोई सुविधा नहीं है।
क्यों?
हम लोग अगर जाएं किसी भी उसमें बात करने तो कहते हैं आप तो सामान्य आप हो ही नहीं, तो हम फिर वोट किसको दें? पहली चीज इनसे ही है। दूसरी चीज, युवा इतना परेशान हो गया है कि नौकरी है ही नहीं है, क्या करें? ठेला धकाएं तो पुलिस वाले भगा देते हैं, भागो यहाँ से। तो मैडम सबसे मेरा सवाल इनसे ये है कि आरक्षण खत्म करो या हम जी, या तो हमें भी आरक्षण वाजपेयी जी से राहुल शर्मा।
आरक्षण खत्म करो। वाजपेयी जी से आपका नाम क्या है? राहुल शर्मा पूछ रहे हैं सर। सर मैं आ रही हूँ, बस एक।
ये देखिए, एक तो उन्होंने जो कहा था, देखिए भारतीय जनता पार्टी इस पर यकीन करती है कि हमारे यहाँ जनप्रतिनिधि लोकतंत्र की कोख से पैदा होते हैं, गांधी जी की कोख से नहीं होते। ये बहुत क्लियर बात है। तो हमारे यहाँ पर नहीं, उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, गांधी परिवार की बात कर रहा हूं मैं।
राष्ट्रपिता है सर वो।
गांधी परिवार की कोख से पैदा नहीं होते कि रायबरेली अमेठी वही लड़ेंगे, ये बहुत क्लियर बात है। दूसरी बात, इसीलिए हमारे यहाँ पर किसी भी व्यक्ति को चांस मिलता है और बिल्कुल बदलते हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। दूसरी बात जो आपने कही, बहुत अच्छी बात कही है, और Congress के लोग इसका समर्थन कर रहे हैं और अच्छी बात है, पर इनको राहुल गांधी को समझाना पड़ेगा, क्योंकि वो बोल रहे हैं वो तो 50 से बढ़ाएंगे, वो 50 से बढ़ाने वाले हैं और ओबीसी का छीन कर मुस्लिम को दे रहे हैं, जो कर्नाटक में किया है।
होना चाहिए। देखिए इन्होंने दो बातें कही, एक बात अभी और एड ऑन कर दी, नहीं तो मैं एक बात में खत्म कर। ये एम्स की बात कह रहे हैं, जेपी नड्डा जी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, स्वास्थ्य मंत्री रहते हुए इसी एम्स में आए थे, बच्चों ने धरना दिया था, घेर लिया था उनको कि लाइब्रेरी नहीं है, प्रैक्टिकल की कोई व्यवस्था नहीं है, शाही तक फेंकी गई थी उनके पास। दूसरी बात, दूसरी बात जो इन्होंने अभी बात कह दी, सीखो जमा खोजना और सब बारी बात कर रहे थे, रोजगार कार्यालय की तो बात इन्होंने हवा में उड़ा दी। अब जाकर के जो लोन देते हैं, लोन की गारंटी भी देना बंद कर दी है। जो जो रोजगार कार्यालय के माध्यम से मिलता मिलता था, वहां बैनर लगा हुआ है, स्वरोजगार के किसी भी व्यक्ति को लोन नहीं दिया जाएगा। तो केवल झूठ परोसते हैं। पूर्व उप मुख्यमंत्री उमा भारती जी आए दिन शराब के व्यवसायियों के यहाँ पे पत्थरबाजी कर रही हैं, कुत्ते काटने की समस्या है राजधानी भोपाल में, उसके लिए।
उमा भारती साध्वी प्रज्ञा से बहुत सहानुभूति हो गई है आप लोगों को।
बहुत देर हो गई। मैडम मेरा नाम शेख मतीन है, मैं बचपन से सब्जी का काम करता हूँ। मैं भाई साहब का नाम तो नहीं जानता, लेकिन ये मालूम है कि बीजेपी के बड़े अच्छे नेता, बड़े नेता होंगे। खैर इतना जानता हूँ, फटे कपड़े पहने हूँ। इनसे ये पूछना चाहता हूँ मैडम जी, पुरानी वाली गारंटी हम लोग सब्जी बेचते हैं, किसी को गारंटी देते हैं ना कि नहीं मैडम आप आलू ये ये मतलब मीठा नहीं निकलेगा तो मीठा नहीं निकलता, ठीक है ना, हम वापिस भी कर लेते हैं मीठा निकलता। इनसे पूछिए पुरानी गारंटी का है पंद्रह लाख की। इनसे ये पूछिए कि सिलेंडर साढ़े चार सौ रुपए का कहाँ है। इनसे पूछिए काला धन कहाँ है। वो पंद्रह लाख रुपए कब आएंगे, हम ये पूछना चाहते हैं। मैडम सब्जी वाला भी गारंटी देता है तो गारंटी पूरी करता है, लेकिन इनकी पुरानी गारंटी पूरी नहीं हुई तो नई गारंटी क्या करें, इनको वापस करिए।
एक मिनट, हाँ
बताइए।
मेरा कुणाल जी से एक छोटा सा सवाल है कि अभी ये माइक आपके इधर उन्हीं उन्हीं से ले लीजिए अपर्णा जी। दिग्विजय सिंह जी को टिकट क्यों नहीं दिया गया भोपाल से? एक।
अपर्णा जी, शेख भाई को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, ये अल्पसंख्यक मोर्चा के Congress के कार्यकर्ता हैं और वाकई में दुकान लगाते हैं। और मजे की बात है, जब से इन्होंने मुझे मुस्कुरा मुस्कुरा के सड़े संतरे देने शुरू किए, मैंने इनके यहाँ से सब्जी खरीदना बंद कर दिया। ये मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि इनने परिचय बताया।
गारंटी पूरी नहीं कर पा रहे। ठीक है, एक आखिरी सवाल सर, सर चुनावी माहौल के बीच क्या देख पाए आप?
अच्छा है, जोश है दोनों दलों में। खास बात यह है कि ज़्यादा नेता भाजपा के प्रचार में है, प्रचार ज़्यादा भाजपा का तेज है, भाजपा के कार्यकर्ता गली गली में ज़्यादा है, लेकिन यहाँ आपके कार्यक्रम में माहौल Congress का ज़्यादा दिख रहा है, कांग्रेसी ज़्यादा इकट्ठे हैं। अच्छा है, बढ़िया चुनाव हो रहा है, देखिए कौन जीतता है कौन हारता है।
ठीक है, एक आखिरी सवाल पीछे से लेती हूँ बस मैं। जी आइए सर, आगे आइए, सारी मेहनत मुझसे करवाएंगे।
मैडम, मेरा ये सवाल था कि आरक्षण जो है उसमें क्रीमी लेयर क्यों नहीं जोड़ा जा रहा है? हमारा ये कहना है कि क्रीमी लेयर जोड़ा जाए, आर्थिक आधार पे जो मजबूत हो गए हैं उनको पीछे कर दिया जाए, अब अब क्रीमी लेयर के जरिए जो है आरक्षण दिया जाए। ये
ठीक है, आखिरी रिस्पॉन्स।
देखिए, जो कमजोर दल हैं वो आरक्षण को वोट बैंक मानकर चलते हैं और जो ये बात कह रहे हैं, इसीलिए ओबीसी के विषय में ईडब्ल्यूएस में सुधार करने का काम सत्तर सालों में किसी ने किया है तो मोदी जी ने किया है।
स्पष्ट है, संविधान को बदलने की कोशिश करने वाले, बार बार 400 सीटों पे बोलने वाले कि संविधान को बदल, 400 पे तो लड़ नहीं रहे और 400 सीटें कहां से आ जाएंगी?
ठीक है, तो सुन लिया आपने कि भोपाल की जनता यहाँ पर क्या कह रही है, जो प्रतिनिधि है उनका क्या कहना है, और लगातार चुनावी एक्सप्रेस का सफर चलता रहेगा। आप देखते रहिए news18 madhya pradesh Chhattisgarh.